हेलो दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है ना कि हमें बहुत ही छोटी वाली भूख लग जाती है, तो उस टाइम पे हम सोचने लगते हैं कि कुछ नया सा चटपटा सा क्या मिल जाए जो बहुत ही जल्दी से बन भी जाए और खाने में भी बहुत ही पेट भी भर जाए और टेस्टी भी हो। तो इसके लिए हम बनाएँगे ये बहुत ही चटपटा सा नाश्ता, बहुत ही टेस्टी बना है। तो इसके लिए हम पत्ता गोभी को क्रश कर लेंगे और डालेंगे उसे एक बॉल में, और बॉल में डाल करके तो इसके लिए मैंने हाफ के जी पत्ता गोभी लिया है। उसका ऊपर का सारा पत्ता आप निकाल दीजिए, अच्छे से देख लीजिए क्योंकि अंदर में कीड़ा रहता है। उसके बाद आप इसे क्रश करिए। अब इसमें हम डालेंगे चावल का आटा। चावल का आटा डालने से ये नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो इसमें हम चार चम्मच चावल का आटा डालेंगे। अब हम डालेंगे इसमें दो चम्मच बेसन। तो इससे ये बेसन और चावल के आटा से ही हम ये नाश्ता बहुत ही इंटरेस्टिंग सा नाश्ता बनाएंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे Red Chilli Powder और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच Garam Masala पाउडर। Garam Masala डालेंगे और अब हम डालेंगे नमक और थोड़ी सी हल्दी, और इन सब सारी चीज़ों को मिला करके हमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। इसमें ना ही हमें इनो डालना है, ना ही हमें बेकिंग सोडा डालना है, क्योंकि ये सब चीज़ डालने से क्या होता है, नाश्ता बनता तो है लेकिन वो हेल्दी नहीं रहता है। अब हम इसमें क्या करेंगे, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसको, इसका हम घोल तैयार करेंगे। और ये आप देख सकते हैं, क्योंकि आप ज़्यादा पानी डालेंगे, ये क्या है जो पत्ता गोभी, तो उसमें ज़्यादा हमें पानी डालेंगे तो ये फिर अच्छा से ये बनेगा नहीं। अब हम इसमें क्या करेंगे, एक बड़ा प्याज बारीक कटा और हम इसे मिला लेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। और पैन में तेल गरम करेंगे। तेल गरम जब हो जाएगा, मीडियम गरम हो जाएगा, तब हम इसमें ये टिक्की बना करके डालेंगे। ये चाय के साथ बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस पकौड़े को आप बना करके ज़रूर देखिएगा। ये शाम का जब थोड़ा सा भूख लगता है तो आप इस टाइम पे ये तो, ये नाश्ता बना करके आप खाइए, आपको बहुत ही पसंद आएगा। और इसे फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे हम तलेंगे। तो इससे क्या होगा, जो क्रिस्पी भी हो जाएगा। आप हाई फ्लेम पे कर देंगे ना तो ज़्यादा क्रिस्पी नहीं बनेगा। यकीन मानिए दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और चाय के साथ तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो बारिश के मौसम में बारिश का मज़ा भी लीजिए और ये गर्मा गर्म पकौड़े, पत्ता गोभी के मिक्स पकौड़े आप खाइए, आपको बहुत ही पसंद आएगा। और अब हम इसे क्या करेंगे, निकाल लेंगे, इससे कि एक्स्ट्रा तेल जो है जिसका निकल जाएगा। इस पर हम रखेंगे कुछ देर के लिए और सारा एक्स्ट्रा तेल इसका निकल जाएगा।
फिर दूसरा दूसरा बैच जो भी है जिस इसी तरीके से हम इसे फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसका ये रोटी जैसा भी बना सकते हैं, पर मैंने इसे पकौड़ा जैसे बनाया है, जो चाय के साथ बहुत ही टेस्टी लगेगा और वैसे भी बहुत ही टेस्टी लगेगा। मेरे घर में तो सबको बहुत ही पसंद आया। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको भी बहुत ही पसंद आएगा। और मेरी जो भी रेसिपी होती है बहुत ही सिंपल होती है, बहुत ही आसान होती है, जो घर के ही सामानों से बहुत ही आसानी से बन जाता है और खाने में लाजवाब होता है। तो एक बार आप ट्राई तो ज़रूर करिएगा और प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जिससे कि मुझे बहुत ही खुशी मिलेगी। और इस तरीके से सारे को हम पलट लेंगे और फ्लेम को लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इसे भी फ्राई कर लेंगे। अब इसे करेंगे हम सर्व। तो सर्व करने के लिए मैंने ये प्लेट लिया है, प्लेट पे रखेंगे और ये गर्मा गर्म सर्व करेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप टोमेटो केचप या धनिया की चटनी के साथ या अन्य किसी चटनी के साथ, जो भी आपको अच्छा लगे उस चटनी के साथ आप खाइए या ऐसे भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये देख सकते हैं कि कितने टेस्टी और क्रिस्पी बने हैं, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो खाइए पीजिए, मस्त रहिए और मेरी रेसिपी को ट्राई करते रहिए, जो बहुत ही यूनिक और इंटरेस्टिंग होती है और बहुत ही पसंद आने वाली भी होती है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। और ये मैंने टोमेटो सॉस लिया है, उसमें आप डिप करिए और देखिए मैं अंदर तक आपको तोड़ के दिखाती हूँ, अंदर से भी बहुत अच्छे से पक गया है। और ये
फिर मिलेंगे बिल्कुल नई रेसिपी के साथ, जो बिल्कुल आसान भी होगी और टेस्टी भी साथ में। तो तब तक के लिए बाय।